जब सरकार में नरंतरता होती है, सरकार वापस आती है, तो लोगों को भी सरकार से हिसाब मांगने का मुखा मिलता है। अगर आपने मुझे 2019 में न बिठाया होता तो आप मेरे से हिसाम मांग सकते हैं क्या नहीं मांग सकते हैं कुल और सरकार आ जाती लेकिन आपने मुझे दुबारा बिठाया उन्निस में तो आप मुझे पूछ सकते हैं मोदी जी वो क्या हुआ मोदी जी उसका कब करोगे और मोदी जी को भी लगेगा भाई मुझे करना पड़ेगा ये जनता जनार्दन का दबाव बहुत काम करता है अब आप सोचिए कोरोना के समय कितनी मुझेल आई हैं हम भी यही सोच सकते थे कि अभी पांच साल के बाद तो सरकार बदलने वाली हैं हिमाचल का तो रिवाज है कोरोना आया है आया है वेश्य चला जाएगा हम भी सोच स से लेकिन हमने वो नहीं सोचा पहले भी हिमाचल की लोगों को मालूम है कोई भी वेक्षिन मगरें आती थी आखिर में सारे देश का काम हो जाये तब जाके हिमाचल की बारी आती थी भायो भनो हमने तय किया जब हमें सेवा भाव से काम किया हमने इस सोच को हमारे आसपात पटकने भी नहीं दिया जब कोरोना आया तो हमने हिमाचल में टी का करण पर भावत बल दिया दूर दराज की लाकों में भी हमारी सरकार पहुची हमारे सुर्ष्वास्त करमी गए हमारी माताई बहने गई उन्होंने लोगों को वैक्षिन लगाई और हिमाचल परदेश का पहला ऐसा राज्य हमार बन गया जिसने शत्पतिशत्टी का पहले कर लिया हमने यह नहीं सुचा कि पांच साल के बाद बदलते हैं कुछ करने की जरूत नहीं हमारे लिए तो यहां की एक-एक जिंदगी मुल्यवान है भिमाचल का एक-एक नागरिक हमारे लिए इश्वर का रूप है यही हमारा क काम करने का तरीका ऐसे ही काम के आधार पर हम भाजपा के लिए आपसे दो बारा आशिरवाद मांग रहें